नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं civil engineering support. दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक नए डिज़ाइन से बनाए जा रहे kitchen ka design आप लोगों के लिए लाया हूं। अगर आप अपना घर बनवा रहे हो दोस्तों तो इस चीज़ को आप एडप्ट कर सकते हो। दोस्तों, इस kitchen का खास बात यह है कि ये kitchen modular है दोस्तों। नए डिज़ाइन में अभी modular kitchen का चलन चला हुआ है। अगर आप सोच रहे होंगे कि इसे बनाने में बहुत ज़्यादा खर्च आ रहा है तो आप गलत है दोस्तों, बहुत ज़्यादा खर्च नहीं आ रहा है। यहाँ तक कि इस kitchen को बनवाने के लिए स्लेब तक दोस्तों ढलवाने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। डायरेक्ट जो है वो हम पहले पत्थर लगाते थे ना, ग्रेनाइट पत्थर लगाते थे, डायरेक्ट आप जो है वो लगा सकते हैं। और इस तरह से स्लैब का पैसा जो बच जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों उसमें लगने वाले रॉड, सीमेंट, बालू और साथ ही साथ जो मटेरियल कॉस्ट बचेगा दोस्तों, जो आपका लेबर कॉस्ट बचेगा, उस चीज़ का आप उपयोग दोस्तों इस तरह के सेल्फ बनवाने में कर सकते हैं दोस्तों। इसमें चिमनी लगाया जाना बाकी है, मतलब कि ये कंप्लीट नहीं हुआ है, लेकिन कंप्लीट हो रहा है, काफ़ी हद तक ये कंप्लीट हो चुका है दोस्तों। आपको मैं ये दिखा दे रहा हूँ, आप अपने अनुसार आपको कितने बड़े डब्बे रखने हैं, कितने बड़े बर्तन रखने हैं, उस तरह से दोस्तों आप इसका निर्माण करवा सकते हैं। साथ ही साथ अगर इसकी चौड़ाई को लेकर के दोस्तों कन्फ्यूजन आपके मन में है तो मैं आपको बता दूं कि 10 इंच से लेकर के 14 इंच तक इसका चौड़ाई आप रख सकते हैं। चूँकि हमारा जो स्लैब होता है दोस्तों उसकी चौड़ाई लगभग लगभग हम लोग 2 फीट का रखते हैं। तो इस तरह से देखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है और साथ ही साथ इसका फिनिशिंग देखेंगे, काफ़ी अच्छा मिस्त्री ने काम किया है। और मैं आपको दिखाऊंगा कि ये जो हमारा स्लैब है उसके नीचे भी आप देखेंगे तो इस तरह के खांचे बने हुए आपको नज़र आ रहे होंगे, जो कि अलग-अलग तरीके के हैं, ठीक है। अब तो इसमें दोस्तों बहुत एडवांस तरीके का इस्तेमाल किया जा रहा है। आप देखेंगे ये बेसिन के नीचे भी दोस्तों कुछ इस तरह से जो है वो कवर किया गया है। इसके नीचे भी आप सामान रख सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों इसमें आप डस्टबिन होल्डर भी लगवा सकते हैं ताकि आपका काम और आसान हो जाए। कुछ और चीज़ें मैं आपको दिखाने वाला हूँ। ये बीच में अगर देखते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आपको वायर, अ, बास्केट भी देखने को मिल जाएगा नीचे की तरफ, और जिसमें आप बर्तन दोस्तों रख सकते हैं। और इसकी खासियत ये है दोस्तों कि जो बर्तन का पानी रहेगा वो आसानी से दोस्तों नीचे गिर जाएगा, चूँकि इसमें जाली पर लगा हुआ है। आप इस तरह से देख सकते हैं ये बर्तन रखने के लिए लगाया हुआ बास्केट है दोस्तों। ये भी अलग-अलग साइज़ के अलग-अलग डिज़ाइन के आते हैं, आप अपने अनुसार इसका भी चुनाव आप कर सकते हैं।